दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे डिजिटल जूम, ओप्टिकल जूम और हाइब्रीड जूम के बारे में आप अगर स्मार्टफोन यूज़ करते तो आपने ज़रू से सुना होगा डिजिटल जूम के बारे में और आप कोई भी डिजिटल कैमरा यूज़ करते हैं नहीं कि DSLR यूज़ करते हैं तो इसमें ऑप्टिकल जूम आता है और इनमें क्या डिफरेंस होता है वो मैं आपको बताऊंगा और आजकल जो फोन आते हैं जैसे की बेस्ट होता है अब दूस्तों जूम क्या होता है यह तो आपको पता होगा जूम करना यह नहीं कि जैसे कि आप देख पा रहे हैं धिरे-धिरे जूम हो रहा है तो यह जो आप देख रहे हैं यह डिजिटली जूम हो रहा है यह ऑप्टिकली जूम हम सबसे पहले यहां पर Optical zoom आप में lacking कहें can dog के आपर यह को करेंगे एक फिजिकल के जो केमरा है फोन का हो यह फिर नोर्मली आपको मिपना आप को जो और यो मिलता है वो ड्ल में मिलता है आपको कभी बिप्ल जूम होटा है मेटकर कि उसका मैकेनिनीजम रोता है वो पूरा अलग होता है वो एक hardware होता है lens में पूरा hardware वो camera में inbuilt होता है ताकि आप उससे optical zoom कर सके है अब optical zoom क्या है कि आपने जो उसमें lens लगा होगा है वो really में zoom करता है जो lens होता है उसका वो really में उसको zoom करता है picture को पास लाता है ताकि आप उसको clearly देख पाएं तो वो होता ह याँ पर optical zoom अब उसी तरह में बात करें आप डिजिटल जूम की तो डिजिटल में क्या होता है नॉर्मल ये आपका फोन का केमरा रहता है उसमें क्या करते हैं उस इमेज जो आपकी बंड़े जो फ्रेम दिखे रही है आपको उसको आप जुम कर रहे हैं तो वह जूम होना नजर आएका बुसकर फ्रेम है उसका आप सेंटर में से स्कैल करें जो जो center point ले लिए आपने वहां से scale करेंगे तो बड़ी हो नहीं है यहां पर एक दिक्क्त आ जाती है जब वह बड़ी तो हो जाती है बढ़ दिक्क्त हो जाती है यह वह फटर्ने लग जाती है क्लियर नहीं दिखाई देते हैं तो डिजिटल जूम में यह दिक्कत आती है अब वो जैसे तेसे करके सॉफ्ट्वेर की मदद से उसको थोड़ा सा ठीक करने की कोशिश करते हैं स्मार्टफोन वाले पर इतना ठीक नहीं कर पाते हैं कि वो एकदम क्लियर दिखे तो आपने द मेट 20 प्रो अनोंने कुछ एक नया यहां पर टेकनोलोजी निकाहला कि यह पुरानी है सूपर ऑप्टिक करके एक टेकनोलोजी है उसी से यह आई है तो यहाँ पर होता क्या है दो केमरे की मदद से हैं यहां पर हम जो है हाईब्रीड जूम ले सकते हैं अब होगा क्या एक जो आपका main camera रहेगा जो normal photos लेगा और एक और जो camera रहेगा वो आप जब zoom करेंगे 5x या 10x उसकी photo लेगा तो यहाँ पर कोई एक photo नहीं लेगा एक फ्रेम नहीं लेगा यहाँ पर बहुत सारी frame होगी उसी frame उसी जब आप click करेंगे उसी time पर वो 4-5 photos एक साथ लेगा अलग- एक फ्रेम की उसी time पर photo लेगा और फूर उसको एक powerful software या algorithm होती है उनको उसकी मदद से उसको एक करके और उसकी उसी की उसी की high definition image बनाने की कोशिच करेगा नहीं की HD image बनाने की कोशिच करेगा तो वो हो गया यहाँ पर जो blurry image आपको देखने को मिलती ती digital zoom में वो नहीं मि image देगा तो जब आप कोई भी photo को zoom करेंगे 5x या 10x 5x maximum I think maximum है 10x करेंगे तो फिर वो ही बात हो जाएगी blur blur आपको देखने को मिलेगा तो यहाँ पर 5x करेंगे आप तो normal आपको जो zoom में देखने को मिलता है जो normal photos लेते हैं वो उसी तरह से आपको image देखने को मिलेगी तो यह इस तरह का यहाँ पर combination है एक तरह से software और hardware का combination है अप्टिकल जो zoom होता है उतना अच्छा तो नहीं है बट हाँ जो digital zoom होता है उससे तो काफी अच्छा होगा यह तो hybrid आपने देखा होगा hybrid zoom ही यूज करा है Mate 20 pro जो आता है यहाँ पर phone उसमें तो उसी की मदद से हम 5x यहाँ पर zoom कर पा रहे हैं और यहीं यहाँ पर तीनों के बीच में different है I hope आपको समझ आ गया होगा कि क्या तीनों के बीच में different है और अगर आप ऐसा कोई phone डूंड़े जिसमें zoom करके आप photo लें और वो फटे नही ब्लर नहीं हो अग्दम clear photo आए तो आप भूल जाई है ऐसा कोई phone बना ही नहीं क्योंकि optical zoom phone में possible अभी फिलाल तो पॉसिबल नहीं आगे जाके अगर सी कोई technology यह सा hardware कोई आ गया जो छोटे से एकदम phone में आपके आ जाए तो बेभी possible हो पाएगा बट अभी तो इसा possible नहीं यह सब कुछ जो हो रहा है जूम हो रहा है यह हो रहा है scale app करके और software की मदद से हो रहा है बाकि अगर नॉर्मली hardware की मदद से यह possible नहीं है अगर आपको ऐसा कुछ चाहते हैं आप तो बड़ा आपको DSLR रिलना पड़ेगा उसी से photographic करनी पड़ेगी उसी से आपको zoom करना प मिलता है तो वहीं से आपको optical zoom मिलता है जो camera में मिलता है वो digital zoom मिलता है और जो made 20 pro है उसमें आपको hybrid मिलता है वो एक अच्छा software अच्छी algorithm उन्होंने बनाई एक तरह से मैं बात करूँ जो की पूरी image को scale up कर सके वो भी pixel फटे भीना है आप फिक्सल की मैं बात करता हूं जो फिक्सल है वो फट जाते है digital zoom में जो hybrid है वो उसको calculate करता है अच्छी कासी calculation होती है पूरी image की processing होती है उसके बाद आपको image देखना को मिलती है तो यह सारा तीनों में के बीच में different है I hope आपको यह video पसंद आयोगा अगर आपको कोई भी doubt है कोई question है तो आप comment section में comment कर सकते में इसका जुरू से reply करूँगा आपकी help करने की कौशिश करूँगा अगर आपको यह video पसंद आता है तो like करिए शेयर करिए हमने friends के साथ में अगर हमने अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कर दीजिए कि रोजना में आपके लिए टेक वीडियो से लेकर आता है हो और साथी जात कुछ से इंट्रेसिंग अप्रेट आपको जाना जुरूए थी वोग में आपको देता है जो इस चैनल पे लेट्स वाल फॉर इस टाइम थेक्स वाजिए